Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं pharmacy law and ethics में अपना नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 5, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं drugs and magic remedies, है ना। magic remedies का मतलब क्या होता है? जो आजकल अपनी कंट्री में, आजकल क्या बहुत पुराने समय से ही है ना, कि जादुई तरीके से बीमारियों को ठीक कर देंगे, जो कहीं संभव ही नहीं है, है ना। तो इस तरह के जो ऐड होते हैं उनका जो प्रचार होता है उसके प्रचार पर रोक लगानी है, क्योंकि उससे क्या है, लोगों को नुकसान होता है और प्लस गलत है वो, ठीक है ना। तो उसी को हम कहते हैं वो जो ऐसी दवाइयां या जादुई चीजें हैं ना, magic remedies, जादुई दवाइयां कि आ जाओ हम ठीक कर देंगे, ये खा लो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, उसी को हम कहते हैं objectionable advertisement. ऐसा एडवर्टाइजमेंट ऐड हो रहा है जिसपे ऑब्जेक्शन है हम लोगों को, ठीक है ना। किसको ऑब्जेक्शन है? हमारी गवर्नमेंट को ऑब्जेक्शन है और हमको भी ऑब्जेक्शन है, क्योंकि देख लो 1954 उस समय हमारी पब्लिक बहुत ही कम पढ़ी लिखी थी हमारी कंट्री में, भोले भाले लोग बहुत ज़्यादा थे, आज भी हैं भोले भाले लोग, ठीक है। तो जो अनपढ़ लोगों की संख्या ज़्यादा थी तो वो लोग कुछ ना कुछ उसमें आ जाते थे और चंगुल में फंस जाते थे। तो ये एक लॉ ले आए हैं जिससे क्या है कि आदमी को डरेगा, गलत करेगा तो फंसेगा, ठीक है। तो इसके बारे में ऑलमोस्ट आप लोगों को सब पता ही है, बट हमको लॉ की टर्म में कुछ बातों को समझना है कि है क्या, ठीक है। 1954 में एक्ट आ गया था, then 55 में इसको लागू कर दिया गया था। तो रूल्स 1955 नहीं, अपने कोर्स में केवल 1954 तक ही है, बट इसका जो एक्ट लागू हो गया था वो 1955 में लागू हो गया था। तो उसी के अकॉर्डिंग ये सारी बातें हैं। आओ देखते हैं इसमें क्या क्या बातें हो रही हैं, ठीक है। कह रहा है एन एक्ट टू कंट्रोल, एक ऐसा एक्ट जो कंट्रोल करेगा एडवर्टीजमेंट ऑफ Drugs, दवाइयों के एडवर्टीजमेंट को कंट्रोल करेगा, ठीक है। इन सर्टन केसेस, सर्टन मतलब कुछ निश्चित केसेस में दवाइयों के प्रचार को कंट्रोल करना है। मैं आराम से पढ़ूंगा क्योंकि लॉ एंड एथिक्स का मामला है, यहाँ भाऊंगा नहीं, ठीक है। एक एक चीज को समझाता हुआ चल रहा हूं इसमें बेटा, जब समझ जाओगे आप लोग, क्योंकि मैं वही लैंग्वेज लेके आया हूं जो एक्ट में लिखी हुई है, तो जैसे मैंने पहले भी कहता आया हूं, जब आप समझ जाओ तो आप अपनी लैंग्वेज यूज करके लिख सकते हो, ठीक है ना। तो कह रहा है एक ऐसा एक्ट जो कि क्या करता है, कंट्रोल करता है दवाइयों के एड को, प्रचार को, कुछ केसेस में, सभी में नहीं, कुछ केसेस में, to prohibit the advertisement for certain purpose, और कुछ केसेस में और कुछ पर्पस के लिए रोकता है। कौन से पर्पस है वो देखेंगे अभी। ऑफ रेमेडीज, रेमेडीज मतलब उनका इलाज, अलेज्ड, अलेज्ड मतलब होता है कथित तौर पे, जो है ना हम कहते हैं कथित तौर पर, एक शब्द होता है ना हिंदी में, कथित तौर पर कहा गया ऐसा। तो alleged to possess magic qualities, ठीक है ना। वो सारे एड या ऐसी दवाइयों का प्रचार या पर्पस जिसमें हम लोग जादुई होने का दावा कर रहे हैं, ठीक है, कि लाइलाज बीमारियां भी सही हो जाएंगी, and to provide for matter connected therewith, और प्रोवाइड हो सके इन्हीं जादुई दवाइयों के जो एडवर्टाइजमेंट है उसी से कनेक्टेड कोई भी मैटर है तो उसको लेकर के कैसे समस्या का समाधान निकलेगा, कैसे लोगों को पनिश किया जाएगा जो गलत काम कर रहे हैं, तो उसी के संदर्भ में, उसी के मामले में ये एक्ट लाया गया। ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव अब देख के समझ में आ गया। ठीक है, to control certain types, not all, कुछ हमें एड बैन करने थे, ठीक है, of advertisement relating to drug. Drugs के मामले में कुछ एड्स को हमें रोकना था। किस प्रकार के एड्स अभी देखेंगे। To control certain kinds of advertisement relating to magic remedies, ठीक है ना, to control certain kinds of advertisement relating to magic remedies, जादुई, ठीक है, मैजिक रेमेडीज चमत्कार से सही कर देंगे, ठीक है, which falsely claim and mislead public, जो कि गलत तरीके से क्लेम करता है, मिसलीड करता है पब्लिक को। To provide for matter therewith, और साथ साथ में इसके कंसर्न में magic remedies, जादुई दवाइयों के ही लेकर के कोई भी मैटर है तो उसको लेकर के हमें क्या करना है, रोकथाम करनी है। तो ये इसका ऑब्जेक्ट है, इन सब चीजों को क्या करना है, कंट्रोल करना है। डेफिनेशंस, इस एक्ट के अंदर कुछ डेफिनेशंस है, जैसे कि हर एक्ट में कुछ डेफिनेशंस होती है, ठीक है। इस एक्ट में एक डेफिनेशन ड्रग की भी आएगी जो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। इस एक्ट में एक डेफिनेशन रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर की भी है, तो वो मैंने यहाँ पे नहीं ली है क्योंकि हम उसको पहले भी कर चुके हैं। आरएमपी है ना, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर, जो डॉक्टर की डेफिनेशन होती है। तो दो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस, ठीक है, जो कि हमें समझनी है। ओके, एडवर्टीजमेंट का मतलब क्या होता है? एडवर्टीज का मतलब होता है कि it include any notice, कोई भी नोटिस, कोई नोटिस हो गया, कोई सर्कुलर हो गया, सर्कुलर होता है ना जो एक तरह से लगा दिया और पूरे में फैला दिया गया है, कोई लेबल है, रैपर है और अदर डॉक्यूमेंट, किसी भी तरह का लिखा हुआ कोई डॉक्यूमेंट है, एंड एनी अनाउंसमेंट, या मुंह से बोली हुई कोई अनाउंसमेंट है, मेड ओरली और बाय मीन्स ऑफ प्रोड्यूसिंग और ट्रांसमिटिंग लाइट, साउंड और स्मोक। मतलब आप साउंड की हेल्प से या लाइट की हेल्प से क्या लिख के आ रहा है दीवार में, जैसे मान लो एक लाइट बना दी, उसके बाद लिख के आ रहा है कि क्या हमारे पास जादुई दवाइयां हैं। तो लाइट हो, स्मोक हो, किसी की भी हेल्प से अगर आप प्रचार कर रहे हो मैजिक रेमेडीज का या कोई चीज का प्रचार कर रहे हो, तो वो सब एडवर्टीजमेंट के अंदर आ जाता है। वो सब किसके अंदर आता है? एडवर्टीजमेंट के अंदर। अब magic remedies, तो magic remedies देखो कुछ चीजें आएंगी, क्या क्या है magic remedies का मतलब है it include तालिस्मान। तालिस्मान मतलब ताबीज। अच्छा, ताबीज लोग दो वजह से पहनते हैं। कुछ लोग पहनते हैं कि हाँ हम बीमार नहीं होंगे या मेरी बीमारी ठीक हो जाएगी, इस चीज के लिए ये वाला एक्ट है। और कुछ लोग पहन रहे हैं भाई भूत प्रेत और ये सब चीजें, उसके लिए अलग चीज है, उसके लिए अलग चीजें हैं। ये मैजिक Drugs और magic remedies की बात कर रहा है, यानी कि जादुई चीजों से ठीक होने वाली चीजों के लिए। अब कुछ लोग पहनते हैं कि अपने भगवान में आस्था है, वो एक चीज अलग हो गई, वो चीज अलग हो गई कि हमने भगवान के नाम से पहना कि भगवान मेरी जिंदगी को सुखी बनाएगा, वो अलग चीज है बेटा, ध्यान रखना।
ठीक है, तो यहां पे दो चीजों को मिक्सअप ना करें बिल्कुल भी। आप कोई ताबीज पहनते हैं, कोई लॉकेट पहन रहे हैं जिसमें आपकी आस्था है कि हाँ मैं सुखी रहूंगा और मेरा परिवार सुखी रहेगा, मैं तरक्की करूंगा, ये एक अलग चीज हो गई। अगर आप वही चीज इसलिए पहन रहे हैं, किसी ने आपसे कह दिया है बाबा ने कि हाँ पहन लो बेटा तुम्हारा डायबिटीज ठीक हो जाएगा, तुम्हारा कैंसर ठीक हो जाएगा, तो गलत है, तो आप इस कानून के अंदर में आ जाएंगे। फिर आप नहीं, मतलब वो बाबा इस कानून के अंदर में आ जाएगा और केस ठोक देंगे तो जेल चला जाएगा फिर। ठीक है, तो समझें, बात क्लियर होगी ना। दो चीजें, ताबीज या कोई भी चीज जो अब यहाँ पे दिखाने जा रहा हूं मैं, वो दो पर्पज से है। अगर वो आपको इस पर्पज से दिया जा रहा है कि आप ठीक हो जाएंगे तो फिर इस कानून के अंदर गलत हो रहा है, और इस पर्पज से पहन रहे हैं जहां आपकी आस्था है तो वो एक अलग चीज है। ठीक है, तो magic remedies, ठीक है ना, जादू तरीके ठीक होना। देखिए यहाँ पे आपने देखा होगा इस तरह के, क्या आप परेशान हैं, क्या आपके काम नहीं बन रहे हैं, ये एक अलग चीज हो रही है, लेकिन इसी टाइप से दी जाती हैं। चिंता छोड़ो, आपका भाग्य आपको जगा रहा है, कर्ज, रोग, बीमारी, टोना टोटका, कारोबार में रुकावट, किसी का कुछ किया कराया, नौकरी परेशानी, ग्रह क्लेश, पति पत्नी अनबन आदि समस्त समस्याओं का संपूर्ण इलाज। तो इस टाइप के ऐड आप लोग देखते होंगे, ठीक है ना। ये कारोबार में हुआ, तो यहां पर अभी हम देखते आ रहे हैं कि इसी तरीके के दवा इलाजों को लेकर के भी प्रचार होते हैं। किसको लेकर के? इलाजों को लेकर के भी, ठीक है। अब यहाँ पे नौकरी वोकरी वाली बात चल रही है तो ये थोड़ा सा अलग हो गया, ग्रह कलेश ये चीज अलग होगी थोड़ा सा, तभी इसके ऐड आ रहे हैं। इसी टाइप से अगर कोई ये ऐड करता है इस टाइप से, ठीक है, कि मैं इस बीमारी को, मैं कैंसर को जड़ से खत्म कर दूंगा इस मंत्र से, तो ऐसा ऐड आपको देखने को ही नहीं मिलता। लेकिन अगर ऐसा कोई करता है तो फंसोगे, ठीक है ना। तो इसी प्रकार के ऐड होते हैं, ऐड दिखाए मैंने आपको। और देखो तालिस्मान का मतलब क्या हो गया, ताबीज, मंत्र, मंत्र होते हैं, और कवच। कवच क्या होता है, जैसे कि ये हम लोग देखते हैं, देखो ये ताबीज के मैंने रूप दिखाए। फिर कह रहा हूं दो पर्पज हैं इनके। अगर आप बीमारी के पर्पज से पहन रहे हैं तो गलत है। जैसे कि अब आपका ये है श्री महालक्ष्मी यंत्र, ये कवच, इसको कवच कहा जाता है, ठीक है ना। ये आपको जैसे कि इसका तो पर्पस क्या है, यहाँ पर जो महालक्ष्मी लिखा हुआ है तो मतलब यहाँ पर जो इसका, यहाँ पर जो पर्पस है तो यहाँ पर है कि आपके घर में धन की वृद्धि होगी, तो इससे इसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हाँ, यहीं पे अगर कुछ कवच ऐसा, कोई भी कवच, ये कवच नहीं, कोई भी कवच अगर ये बोलता है कि ये बीमारी ठीक कर देंगे या ये बीमारी से आप बच जाओगे, तो वो गलत हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो कवच, मंत्र और ताबीज तीनों में डिफरेंस आपको समझ में आ गया। तो डिफरेंस दिखाने के लिए और इस प्रचार को दिखाने के लिए मैंने कुछ ऐड लेके आया था यहां पर कि आप लोगों को क्लियर हो जाए, ठीक है। तो ताबीज, मंत्र और कवच, इस तरह से कोई भी चीज बोलता है बीमारी ठीक करने के लिए, बीमारी से रिलेटेड है और किसी चीज से यहां पर हम बात नहीं कर रहे। And any other charm of any kind, charm मतलब जादू किसी भी प्रकार का, ठीक है। Which alleged, जो कि कहता है to possess miraculous power for, वो कह रहा है कि चार्म ऑफ एनी, किसी भी टाइप का जादू है कि उसमें मिरेकुलस जादुई पावर है, कि वो डायग्नोज कर देगा कि आपको आपके अंदर बेचैनी, कई बार ऐसा होता है ना कि इलाज चल रहा है लंबे समय से, समझ में नहीं आ रहा क्या दिक्कत है, वो कहेगा, बाबा कहेगा आओ हम पहचान लेंगे क्या बीमारी है, गलत। क्योर कहेगा, वो कहेगा कि तुम्हारी बीमारी का हम इलाज कर देंगे, गलत, ये भी गलत हो गया। मिटिगेशन कर देंगे, यानी कि जो बीमारी से तुम्हारे सिम्टम्स है उसको हम कम कर देंगे, ये भी चीज नहीं हो सकता है, इसका भी अगर ऐड कर रहा है तो गलत है। ट्रीटमेंट, इलाज कर देगा या रोकथाम कर देगा बीमारी का, ठीक है ना। इन चाहे वो इंसान की बात हो, एनिमल्स की बात हो, ठीक है, किसी भी केस में अगर वो कह रहा है कि बीमारियों को या इलाज कर देगा, जैसे ठीक कर देगा, डायग्नोस कर लेगा, इस तरह का ऐड अगर आ रहा है तो वो गलत है, यानी कि magic remedies वो गलत है, ठीक है। तो ये सब magic remedies के अंदर आ रहा है। या और for affecting और influencing in a way the structure और any organic function of the body of human beings और एनिमल्स, यानी कि या ये कहते हैं कि ऑर्गेनिक फंक्शन मेटाबॉलिक, कि आपका दिमाग काम कर रहा है, हम बदल देंगे उसको, ठीक है, तो वो काम आपका, यानी कोई मान लो होता है कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है, जैसे अल्जीमर डिजीज है या डाउन सिंड्रोम है, है ना, दिमागी प्रॉब्लम हो जाती है बच्चों के अंदर, तो वो कहेगा मैं इसको ठीक कर दूंगा। तो ये सब बॉडी के फंक्शन में अगर चेंजेस लाने की बात कर रहा है तो वो भी क्या है, जादू तरीका, जादू से ठीक होते नहीं, अगर होता तो पूरी दुनिया सही होती, हम सबको पता है। जादुई चीजें होती तो बेटा दुनिया में डॉक्टर्स होते ही नहीं, ठीक है ना, आप फार्मेसी पढ़ रहे होते, हम सब पढ़ रहे होते, क्या तंत्र मंत्र की विद्याएं सीख रहे होते हम सब लोग, मानते हो कि नहीं मानते हो? अगर किसी के पास जादू है ठीक करने का तो वो क्यों उसको किसी को बेचेगा, खुद ना अपना इलाज करेगा और अमीर बनेगा, वो बेचेगा ही नहीं किसी को, ठीक है ना। चलो आगे आते हैं। तो ये सब चीजें क्या है, <coughs> magic remedies, ठीक है। आगे आते हैं फिर Drugs. Drugs हम सबको पता है, Drugs हम किसे कहते हैं, एक मेडिसिन, कोई medicine for the internal और external use of human beings और एनिमल। कोई दवा, तो मेडिसिन के डेफिनेशन में क्या क्या आते हैं, कोई दवा हम लोग जो खा रहे हैं या बॉडी के ऊपर लगा रहे हैं इंसानों में या एनिमल्स में, उसको हम दवाई कहते हैं। या any substance intended to be used for और इन the diagnosis, कोई भी सब्सटेंस जो यूज किया जा रहा है या डायग्नोस करने के लिए, क्योर करने के लिए, मिटिगेट कम करने के लिए, ट्रीट करने के लिए, रोकथाम करने के लिए, किसकी बीमारी का, इन ह्यूमंस बीइंग्स और एनिमल्स। एनिमल्स के अंदर क्या क्या किया जा रहा है, यूज किया जा रहा है डायग्नोस करने के लिए या उसको क्योर करने के लिए, ठीक करने के लिए, बीमारी को कम करने के लिए, ट्रीट करने के लिए, रोकथाम करने के लिए, तो वो सब क्या ड्रग की कैटेगरी में आते हैं। कोई भी आर्टिकल अदर देन फूड, खाने के अलावा, खाने को हम उसमें दवाइयों में नहीं डाल सकते, कोई भी चीज जो खाने को छोड़ दिया जाए, इंटेंडेड टू अफेक्ट, जिसकी मंशा है कि वो अफेक्ट करेगा या प्रभावित करेगा, इन्फ्लुएंस मतलब प्रभावित करेगा, इन एनी वे The structure और any organic function of the body of human beings और एनिमल्स, ठीक है ना। वो किसी तरह से प्रभावित करेगा या अफेक्ट करेगा इंसान के स्ट्रक्चर को, उसके बॉडी में चल रहे ऑर्गेनिक फंक्शन को, ठीक है ना, चाहे वो इंसान हो या एनिमल हो, ठीक है। नेक्स्ट डी पार्ट है any article intended for use as a component of any medicine. हम कोई भी आर्टिकल या सब्सटेंस को हम मेडिसिन के कंपोनेंट के रूप में उसको बनाने की जो विधि होती है उसमें डाल रहे हैं, ठीक है। सब्सटेंस और article referred in sub clauses A, B और सी, जो ए, बी और सी में मेंशन है दवाइयां, उसमें हम ऐड कर रहे हैं तो वो भी क्या है, ड्रग की कैटेगरी में आएगा। क्लियर है बातें? ठीक है, तो ड्रग की डेफिनेशन क्लियर हो गई। यहां पे जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है बेटा, वो जो यहां से पूछी जाती है सबसे ज्यादा, वो किसकी पूछी जाती है, magic remedies और एडवर्टाइजमेंट। तो ये दो डेफिनेशन आप लोगों को याद होनी चाहिए, ठीक है। ड्रग की डेफिनेशन तो लगातार आ ही रही है, जितने अपने आगे टॉपिक पढ़े हैं तो वहां से भी देख के आप लिख सकते हैं। अब प्रोहिबिशन ऑफ सर्टेन एडवर्टाइजमेंट, किस तरह के एडवर्टाइजमेंट करने की मनाही है, आओ देख लें उनको भी। एडवर्टाइजमेंट क्या होता है, magic remedies से क्या क्या मतलब होता है, ठीक है, Drugs किसको बोला गया है, ये सब हमने समझ लिया। अब कौन से एडवर्टाइजमेंट है जो हमें नहीं करने हैं? पहली चीज, prohibition of advertisement of certain drugs for treatment of certain diseases and disorder. कह रहा है कुछ prohibition of advertisement of certain drugs, कुछ खास तरह की दवाइयों को for treatment of certain disease, जो कि कुछ खास तरह की बीमारियों को ठीक करते हैं, उसका प्रचार करना मना है। तो कह रहा है subject to the provision of this act, इस एक्ट के प्रोविजन को अगर हम देखें, ठीक है, no person shall take any part in the publication. Publication मतलब होता है ना, एक होता है कि आप देखो दवाइयों, जो हम लोग अभी यहाँ पे कुछ बच्चे कहेंगे सर जो मार्केटिंग वाले होते हैं वो डॉक्टर के पास जाके अपनी दवाइयों का प्रचार करते हैं। बेटा वो मार्केटिंग हो गई, दवाइयों की डायरेक्ट आप डॉक्टर को जाके मिल रहे हो, that is different, ठीक है। और यहाँ पब्लिकली आपने होर्डिंग लगा दी है, टीवी पे ऐड आ रहा है, यहाँ उस तरह के एडवर्टाइजमेंट की बात चल रही है, ठीक है ना। एडवर्टाइजमेंट जो ऊपर हमने देखा था, जो ऊपर एडवर्टाइजमेंट को हमने डिफाइन किया हुआ है कि किस क्या क्या चीजें आती हैं उसके अंदर। अगर आप डायरेक्ट डॉक्टर के पास जा रहे हो तो वो आप जो नई दवाइयों का इजाद हुआ डॉक्टर को भी तो बताना पड़ेगा भाई ये केमिकल नया आ गया है मार्केट में, खोज हो गई है, ऐसा ऐसा चीजें हैं, तो वो एक डिफरेंट चीज है, ठीक है ना, वो मार्केटिंग के अंदर आ जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पे हम लोग किस तरह के ऐड, यहाँ पे जो मेनली जो हमारा ऐड है वो क्या है, पब्लिक ऐड है, ओके। तो कह रहा है इस एक्ट के सब्जेक्ट टू प्रोविजन, इस एक्ट के प्रावधानों के तहत कोई भी बंदा, ठीक है, shall take any part in publication, no person, कोई भी इंसान पार्टिसिपेशन नहीं करेगा पब्लिकेशन ऑफ एनी एडवर्टाइजमेंट, किसी भी प्रकार के एडवर्टाइजमेंट ऑफ ड्रग, ठीक है ना। और वो ड्रग कौन से होंगे, एडवर्टाइजमेंट ऑफ ड्रग फॉर, कौन कौन से ड्रग है, for the procurement of miscarriage in women.
यानी कि कोई दवा जो वुमेन का मिसकैरेज कर सकता है, इसका तो ऐड आप कर ही नहीं सकते, चाहे वो नॉर्मल भी क्यों ना हो, चाहे वो जादुई क्यों ना हो, ठीक है ना। और प्रिवेंशन ऑफ कंसेप्शन, यानी कि कंसेप्शन, कंसीव, महिलाएं गर्भधारण नहीं कर सकें, इस तरह की दवाइयों का भी आप ऐड नहीं कर सकते, है ना। तो ये क्या आ गया, prevention of conception in women, ये दवाइयों का आप ऐड नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता पब्लिकली। The maintenance, और देखो प्रिवेंशन ऑफ कंसेप्शन, अब इसी चीज को अगर हम अलग तरीके से देखेंगे, फैमिली प्लानिंग वाली बात, तो वो एक अलग चीज हो गई है, ठीक है। तो ये एक चीज अलग हो गई है। यहां पर हम किसी के, क्या पर्पज है यहां पर कि वुमेन कंसीव ही ना कर पाए, पर्पज ही अलग हो गया है। दो चीज अलग अलग है, मिक्स मत कर देना। The maintenance और improvement of the capacity of human, कोई भी ऐसी दवा का आप ऐड नहीं करोगे जो ये कहती है कि इंसान की क्या मेंटेन रहेगा और कैपेसिटी इंप्रूव कर जाएगी फॉर सेक्सुअल प्लेजर, है ना। सेक्सुअल प्लेजर के लिए क्या है, आप ऐड नहीं कर सकते कि आप ये खा लेंगे तो आपका बहुत ज्यादा सेक्सुअल प्लेजर बढ़ जाएगा या इस टाइप से कैपेसिटी बढ़ जाएगी, ये क्या है, ऐड नहीं कर सकते। The correction of menstrual disorder in women, आप ऐसी किसी दवाइयों का प्रचार नहीं कर सकते जो ये कहती है कि वुमेन्स के अंदर अगर मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर है वो ठीक हो जाएगा, क्योंकि हम सबको पता है ये डिसऑर्डर्स ऐसे ठीक नहीं होते हैं, इनके लिए प्रॉपर हमें डॉक्टर की सलाह में, देखरेख में चीजों को मतलब दवाइयां लेनी होती हैं, ठीक है। फिर आता है the diagnosis cure, किसी चीज को डायग्नोस करने के लिए, क्योर करने के लिए, कम करने के लिए, ठीक करने के लिए या रोकने के लिए ऑफ एनी डिजीज, कोई भी ऐसी बीमारी जिसको डायग्नोस करना है, क्योर करना है, मिटिगेट करना है, ट्रीटमेंट करना है उसका, या रोकथाम करनी है, बीमारी है, डिसऑर्डर है और कंडीशन स्पेसिफाइड इन शेड्यूल, ऐसी बीमारियां जो शेड्यूल में स्पेसिफाइड हैं उनको डायग्नोस करने के लिए कैसे पहचानेंगे, ठीक करने के लिए, मिटिगेट करने के लिए, ट्रीट करने के लिए और prevention of any disease. In schedule में कौन सी बीमारियां हैं दिखा रहा हूं मैं अभी, कौन कौन सी बीमारियां, बहुत बीमारियां हैं, ठीक है, जिनके लिए आप उनको ठीक करने के लिए आप उन दवाइयों का प्रचार नहीं कर सकते खुले में, ठीक है ना। और any other disease, disorder और conditions by whatsoever name called which may be specified in the rules made under this, ठीक है ना, चाहे बीमारी का नाम जो मर्जी हो, अगर वो इस कैटेगरी में आती है, हमारे रूल्स के अंदर आती है, तो आप उसका प्रचार नहीं करेंगे। चलो अब मैं आपको दिखाता हूं बीमारियां। ये देखो, name of disease, disorder, conditions, ठीक है। अपेंडिसाइटिस है, ठीक है, आर्थरोस्क्लेरोसिस है, ब्लाइंडनेस है, ब्लड पॉइजनिंग है, ब्राइट्स डिजीज है, कैंसर है, कैटरेक्ट है, डीफनेस है, डायबिटीज है, तमाम ये करीब करीब 54 बीमारीज हैं, डिसीज है, ठीक है। इनके ठीक होने के लिए, है ना, ऑब्वियसली बात है, इन सब का हम लोग इस तरह से नॉर्मल जैसे आम दवाइयों का प्रचार करते हैं या कुछ ओटीसी दवाइयों का प्रचार कर देते हैं, उस तरीके से इन दवाइयों का प्रचार नहीं कर सकते। इन बीमारियों को ठीक करने के लिए इनको ठीक करने वाली जो दवाइयां हैं उनका प्रचार नहीं कर सकते, क्योंकि उनको बड़ा ही सूझबूझ से केवल डॉक्टर ही क्या कर सकता है, देता है और ठीक करेगा। बात समझ में आ गई? तो जब भी अब मैं कहूंगा, जैसे यहां पर बात आई है स्पेसिफाइड इन the schedule, तो इन बीमारियों को डायग्नोज करने के लिए, क्योर करने के लिए, कम करने के लिए, इनका इलाज करने के लिए, इनकी रोकथाम करने के लिए, ठीक है ना, कोई भी जो दवा है, ड्रग है, उसका आप एडवर्टाइजमेंट नहीं करेंगे। क्लियर हो गया? ठीक है, ओके। पहले तो कंडीशन ये आ गई, बात समझ में आ गई। Provision of advertisement of certain drugs, कुछ दवाइयां हैं, ठीक है, यहां पे जादुई बात नहीं हो रही, लेकिन कुछ दवाइयां जो इन सब चीजों को ठीक करती है उसका प्रचार नहीं कर सकते publicly. Provision of misleading advertisement relating to drug, drug के बारे में अगर आप मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, मिसलीडिंग मतलब ड्रग है कुछ और आप बता कुछ और रहे हैं, तो आप फंस जाएंगे, तो वो गलत, मतलब वो माना जाएगा, इस एक्ट का उल्लंघन माना जाएगा। Subject to the provision of this act, no person shall take any part in the publication of any advertisement relating to a drug if the advertisement contain any matters which, कह रहा है कि इस वही लाइन लिखेंगे कि इस एक्ट के तहत कोई भी इंसान, है ना, shall no person shall take part in publication, कोई भी इंसान पब्लिकेशन में हिस्सेदारी नहीं करेगा इस टाइप के एडवर्टाइजमेंट में, इस तरह के प्रचार में, जो जिसके अंदर कैसा मैटर होगा, उसके अंदर मैटर होगा डायरेक्टली और indirectly gives a false impression regarding the true character of drug. Drug का जो ट्रू कैरेक्टर है, ड्रग है कुछ और और उसको फॉल्स क्लेम कर रहे हो आप, फॉल्स इंप्रेशन दे रहे हो, उसके बारे में कुछ और बात कर रहे हो आप, बड़ा चढ़ा के उसके बारे में बातें कर रहे हो, इस तरह का आप प्रचार नहीं करेंगे। Makes a false claim for the drug, drug के लिए फॉल्स क्लेम कर रहे हैं। पहले वाला क्या हो गया, वो है कुछ और बता कुछ और रहे हैं, उसके लिए क्लेम कुछ और कर रहे हैं कि हाँ भैया ये दवा खा लो हेल्दी हो जाओ, या ये दवा खा लो तो बीमारियां ठीक हो जाएगी, इस तरह की क्लेमिंग हो रही है। Is otherwise false और मिसलीडिंग इन एनी मटेरियल, या वो किसी और तरह के मटेरियल्स जो उसके अंदर है उसको क्या है, is otherwise false और मिसलीडिंग इन एनी मटेरियल्स, ठीक है ना, वो किसी भी तरीके से अगर फॉल्स या मिसलीडिंग है एडवर्टाइजमेंट तो आप उसका प्रचार नहीं कर सकते। तो प्रोहिबिट है, मना है कि अगर आपने फॉल्स इंप्रेशन, फॉल्स क्लेम या मिसलीड किया तो वो क्या होगा, इस एक्ट का उल्लंघन माना जाएगा, आपको सजा हो जाएगी। क्लियर है बातें?
अब prohibition of advertisement of magic remedies. अब आइए magic remedies, यानी कि आप किसी प्रकार की magic remedies, जादुई दवाई बोल करके उसका प्रचार नहीं करोगे for treatment of certain disease and disorder. अब वो डिजीज और डिसऑर्डर क्या है देखिए अभी हमने तो कह रहा है no person carrying on और purporting to carry on the profession of administering. कह रहा है कोई भी पर्सन कैरी ऑन नहीं करेगा, चलाएगा नहीं या इस तरह का प्रोफेशन नहीं करेगा जिसमें एडमिनिस्टर magic remedies, जिसमें वो ये कह रहा है कि मैं एडमिनिस्टर मतलब देना जादुई दवा, ये जादू की पुड़िया खा लो तुम्हारा कैंसर ठीक, ये जादू की पुड़िया खा लो तुम्हारी डायबिटीज ठीक, इस तरह का नो पर्सन, कोई भी इस तरह की चीज कैरी आउट नहीं करेगा, प्रोफेशन नहीं चलाएगा। Remedies shall take any part in the publication of any advertisement referring to any magic remedies. ठीक है ना, इस तरह के प्रोफेशन का ना कोई चलाएगा, ना इस तरह के प्रोफेशन का कोई पब्लिकली एडवर्टाइजमेंट करेगा। ठीक है, which directly or indirectly claim to be efficacious for any of the purposes specified in section 3। Section 3 का मतलब जो पॉइंट 1 हमारा था, ठीक है, यानी कि पॉइंट 1 की बात करें हम लोग तो ये जो हमारा पॉइंट 1 है, ठीक है ना, सेक्शन 3 है एक्चुअली ये, ठीक है, यहाँ पे पढ़ाने के पर्पज से पॉइंट डाल दिया मैंने, अदरवाइज टोटल 16 सेक्शन है इसके अंदर, ये हमारा सेक्शन नंबर 3 आता है। तो सेक्शन 3 के लिए magic remedies की बात की गई है, कोई भी इस तरह का प्रोफेशन नहीं करेगा, ना उसका कोई प्रचार करेगा। जो पॉइंट हमारे सेक्शन 3 या पॉइंट 1 में बातें बोली गई हैं उसकी उन बीमारियों के लिए है ना, जो फीमेल्स के लिए थी, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर वगैरह, उसके लिए आप किसी प्रकार का magic remedies की बात नहीं कर सकते, ना एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं। Prohibition of import into and export from India of certain advertisement. ठीक है, अब यहां पे देखो बात समझो, एक बहुत बड़ा आप क्या करना चाह रहे हो, प्रचार करना चाह रहे हो, और प्रचार का मटेरियल है वो आप एक्सपोर्ट कर रहे हो या इंपोर्ट कर रहे हो। प्रचार का मटेरियल, एडवर्टाइजमेंट को आप एडवर्टाइजमेंट क्या होगी, आप सोचो एडवर्टाइजमेंट क्या हो सकती है, लिखी हुई चीजों को आप यहां से विदेश नहीं भेज सकते अगर वो इस एक्ट के अंदर गलत है तो, और विदेश से लिखवा के यहां नहीं मंगवा सकते हो। तो वही चीज कह रहा है, no person shall import into, कोई भी इंपोर्ट नहीं करेगा, कोई भी एक्सपोर्ट नहीं करेगा from the territories to which this act extend. Territories मतलब उन इलाकों से या उन इलाकों में ना इंपोर्ट करेगा ना उन इलाकों से एक्सपोर्ट करेगा जिन इलाकों में ये एक्ट लागू होता है। ऑब्वियसली बात ऑल ओवर इंडिया लागू होता है, ठीक है। तो उस समय बहुत सारी चीजें थी जो J&K में लागू नहीं होती, लेकिन J&K का भी क्या हो गया है, 370 हटा दी गई है, तो सारे लॉ एंड कायदे कानून सब उसके अंदर इंक्लूड कर लिए गए हैं अब तो धीरे धीरे करके।
ठीक है, तो कह रहा है जिन जिन टेरिटरीज में, जिन जिन इलाकों में ये वाला एक्ट एक्सटेंड्स करता है, एक्सटेंड मतलब फैला हुआ है, ये एक्ट लागू होता है, उन इलाकों में ना तो आप इंपोर्ट करोगे ना एक्सपोर्ट करोगे एनी डॉक्यूमेंट, ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट है ना, डॉक्यूमेंट मतलब प्रचार हो सकता है, होर्डिंग हो सकती है, बैनर हो सकता है, कंटेनिंग एन एडवर्टाइजमेंट, जिसके अंदर एडवर्टाइजमेंट होगा of the nature referred in the section 3 और 4 और 5, यानी कि ऊपर के जो पॉइंट नंबर है ना 1 2 3 है हमारे पास, 1 2 और वो 3 पॉइंट जो है ना, स्टार्टिंग 3 पॉइंट, तो उसी की बात हो रही है कि इन 3 पॉइंट को लेकर के अगर कोई भी एडवर्टाइजमेंट है, ठीक है, तो उसको आप इंपोर्ट और एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। And any document containing any such advertisement, और कोई भी डॉक्यूमेंट अगर ऐसा एडवर्टाइजमेंट जिसके अंदर लिखा हुआ है, ठीक है ना, shall be deemed to be goods, उसको एक सामान समझा जाएगा, of which the import और एक्सपोर्ट हैज बीन प्रोहिबिटेड, उसको एक ऐसा सामान समझा जाएगा जिसका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट बैन है। यानी कि आप ये नहीं कह सकते अरे हम तो कागज लेके आ रहे हैं, ये तो किसी प्रकार का सामान नहीं है, लेकिन उसके ऊपर एक जो एडवर्टाइजमेंट हो रखी है वो उस Drugs की हो रखी है जो बैन है, या magic remedies की हो रखी है जो कि बैन है, तो इस पेपर को भी एक सामान समझा जाएगा जिसको कि प्रोहिबिटेड मनाही है, जिसके लिए इसको एक सामान समझ लिया जाएगा। और under section 19 of the sea custom act, और सी कस्टम एक्ट के तहत जो कि 1878 में था, 8 ऑफ 1878, मतलब आठवां था 1878 का एक्ट ये, and all the provisions that act shall have effected accordingly, और इसके ऊपर सारे के सारे एक्ट के जो प्रोविजंस है वो लागू हो जाते हैं। ठीक है, तो ये भी एक तरीका क्या है, गलत है, यानी कि इसके ऊपर भी रोकथाम, यानी कि आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी नहीं कर सकते हो इन तरीके का प्रचार का, ना तो इंडिया से बाहर भेज सकते हो इनको कि हाँ यहाँ पे छाप लिया और बाहर ले जा रहे हो, या बाहर से कोई इस टाइप की चीज मंगवा लो। बात समझ में आ रही है? ये केवल लिखा एडवर्टाइजमेंट की बात हो रही है यहाँ पर, कोई सामान की बात नहीं हुई अभी तक, इसको सामान समझ लिया जाएगा, लेकिन बात समझ में आ रही है ना, ये बात क्लियर हो गई। अगर इस टाइप का एडवर्टाइजमेंट लिखा हुआ आप मंगवा रहे हो कहीं से, मान लो इस तरह का आपने 1 लाख पेजेस या होर्डिंग छपवा ली और आप बाहर से मंगवा रहे हो, तो उसको इस एडवर्टाइजमेंट जो मंगवाया इसको सामान ही समझ लिया जाएगा और वहीं रोक के सीज कर दिया जाएगा। ओके, तो अब बात समझ में आ गई मेरे ख्याल से कौन कौन सी दवाइयां प्रोहिबिटेड है, प्रोहिबिटेड ऑफ सर्टेन एडवर्टाइजमेंट, किन किन प्रकार का एडवर्टाइजमेंट बैन है। तो पहला क्या था, मेनली फीमेल से कंसर्न था, ठीक है। दूसरा क्या था, मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट, एक दवा जो है उसको गलत तरीके से आप दिखा रहे हैं, ठीक है, उसका ओरिजिनल कैरेक्टर छुपा रहे हैं। Then third वाला आ गया अपना magic remedies का प्रचार नहीं कर सकते, और चौथा वाला आ गया आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। ऊपर के जो हमने बातें करी हैं तीन की, उनके प्रचार वाले डॉक्यूमेंट्स का आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। समरी समझ में आ गई। अब कौन कौन से एडवर्टाइजमेंट है जिनके ऊपर रोक नहीं है। तो आओ देखें जरा, जैसे कि आपने देखा होगा कुछ डॉक्टर लोग होते हैं जो कि रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, अपने क्लिनिक के बाहर लिख लेते हैं क्या, छाती और पेट रोग विशेषज्ञ, या लिख लेते हैं न्यूरो सर्जन है, हम दिमाग का इलाज करते हैं, है ना, दिमाग की बीमारियों को दूर करते हैं। तो वो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर है, उनको अपना बताना पड़ेगा ना कि हम क्या हैं, हम क्या चीज ठीक करते हैं, और उनको बाकायदा गवर्नमेंट से अथॉरिटी मिली है, तो वो प्रचार में आ जाएगा, उसको बैन नहीं है। तो साफ साफ लिखा हुआ है एनी साइन बोर्ड, किसी भी प्रकार का साइन बोर्ड और नोटिस, कोई भी नोटिस है जो डिस्प्ले किया जा रहा है by a registered medical practitioner, किसी रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा ऑन his premises, उसकी जगह पर जहां क्लिनिक वगैरह है या घर है, indicating that the treatment of any disease, और जहां पर इंडिकेट कर रहा है कि वो ये बीमारी को ठीक करता है, इन इन बीमारियों का इलाज करते हैं, ठीक है, डिजीज, डिसऑर्डर और कंडीशंस, ठीक है, कोई बीमारी है, डिसऑर्डर है, कंडीशन है, स्पेसिफाइड इन सेक्शन 3, जो सेक्शन 3 में इतनी सारी बीमारी थी ना नीचे दिखाई थी मैंने अभी, उनमें अगर वो बोलता है कि हम इन इन बीमारियों का इलाज करते हैं, ऐसा साइन बोर्ड लगा हुआ है, the schedule और the rule made under this act is undertaken in those premises, ठीक है, तो ये लोग वहां पर लगा सकते हैं, उनके लिए मनाही नहीं है। क्लियर है। एनी ट्रीटाइज, कोई ट्रीटाइज हो गया आलेख, कोई लेख या कोई बुक जो डील करती है with any of the matter specified in section 3। Section 3 मतलब वही आगे जो बीमारियां थी उनको लेकर के कोई बुक है या कोई लेख छपा है, ठीक है, from a bonafide scientific और सोशल स्टैंड पॉइंट, यानी कि कोई बोनाफाइड साइंटिफिक मतलब बोनाफाइड साइंटिस्ट था जिसने वो आलेख लिखा है, या बोनाफाइड एक प्रॉपर साइंटिस्ट था, डिग्री धारक है जिसने कि वो बुक लिखी हुई है, या सामाजिक सोशल पर्पस से कोई आलेख लिखा गया है उन बीमारियों को लेकर के, तो वो भी क्या है, उनको भी छूट है कि लिखा जा सकता है। भाई बुक नहीं लिखेंगे, आलेख नहीं लिखेंगे तो फिर दिक्कत है ना, तो इनको भी छूट है। ये भी कहीं ना कहीं ऐड के अंदर ही आया था एक तरह से, बट इनको छूट है। Any advertisement relating to any drug sent confidentially in the manner, कोई एडवर्टाइजमेंट है, any advertisement relating to any drug sent confidentially in the manner prescribed under section 16 only to a registered medical practitioner। देखो ये आ गया, कोई एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है किसी ड्रग के बारे में और वो कॉन्फिडेंशियली तरीके से किया जा रहा है, किसको, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर को, यानी कि यहां पे हम कह सकते हैं जो एमआर लोग हैं, जो मार्केटिंग मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, वो जो अपनी दवाई का ले जाकर के ऐड कर रहे हैं, that is comes under this, उसको छूट है। क्लियर है। Any advertisement relating to a drug printed और पब्लिश्ड बाय the government, कोई भी एडवर्टाइजमेंट ड्रग के बारे में जो प्रिंट किया गया है, पब्लिश किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, उसको छूट है, क्योंकि गवर्नमेंट तो भाई भलाई के लिए करेगी, है ना।
Any advertisement relating to drug printed or published by any person with the previous sanction of the government granted prior to the commencement of drug and magic remedies। धीरे से आ जाओ। कह रहा है कोई भी एडवर्टाइजमेंट है जो रिलेटिंग टू ड्रग, दवा को लेकर के कोई एडवर्टाइजमेंट है जो कि प्रिंट करना है, पब्लिश करना है बाय एनी पर्सन, किसी के द्वारा, विद the previous sanction, मतलब प्रीवियस मतलब पहले सरकार ने उसको, पहले कब से पहले 54 में आ गया था अपना ये एक्ट, लेकिन फिर ये अमेंड हुआ था कब, 1963 में। तो इससे पहले अगर किसी को मिला हुआ है, सैंक्शन मिला हुआ है कि आप इसका ऐड कर सकते हो, तो उसको भी छूट है, वो उसका ऐड कर सकता है। ठीक है, ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज क्लियर हुआ, किन किन तरह के प्रचार को छूट है, किन किन तरह के दवाइयों का हम प्रचार कर सकते हैं। ठीक है, तो देखो ये वाला पॉइंट भी आगे जो उस टाइम में बात कर रहा था स्टार्टिंग में कि जो एमआर लोग होते हैं, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, वो जो डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, उस तरह के एडवर्टाइजमेंट को इसके अंदर छूट मिली हुई है। अब ऑफेंसेस एंड पेनल्टी तो सिंपल है, यहां पर कुछ खास नहीं है। हुएवर कॉन्ट्रावीन, कॉन्ट्रावीन मतलब उल्लंघन करता है किसी भी प्रावधान का ऑफ this act, act यहां पे कुछ this act और the rule made there under shall be conviction be punishable. ठीक है ना, वो दंडनीय अपराध कहलाएगा। ठीक है, इसको अपने मन से लिख सकते हैं कि if anyone who break the rules will be punishable, इस तरह से सिंपल सेंटेंस बना सकते हो। ठीक है ना। In case of first conviction, पहली बार जब आप उल्लंघन करोगे या दोषी पाए जाते हो, विद इंप्रिजनमेंट, आपको जेल होएगी, which may extend to 6 month और विद फाइन और विद बोथ। आपको जेल हो सकती है, फाइन लग सकता है, या दोनों हो सकता है। और अगर आप दोबारा पाए जाते हैं, सबसिक्वेंट कन्विक्शन, दोबारा में दोषी पाए जाते हैं, तो वही सजा बढ़ के आपकी कितनी हो जाएगी, जेल या जो फाइन है वो जेल 1 साल की हो जाएगी या फाइन या आप दोनों होंगे आपके पास। तो ऑफेंसेस और पेनल्टीज वही है करके, पहली बार दोषी पाए तो जाहिर सी बात है क्या लगता है, फाइन लगता है, जेल होती है। तो इतना ही था हमारे किसमें, drug and magic remedies act में। ये दवाई, ये कुछ जो मैंने डिजीज बताई हैं, इसे समझाने के लिए बताई हैं कि ये सब बीमारियां हैं। ठीक है, इनको याद करने की जरूरत नहीं है। चाहो तो आप एक आध डिजीज याद कर सकते हो, डायबिटीज, कैंसर सबको पता हुआ है हमें। ठीक है ना, बात समझ में आ गई। तो इतना ही था हमारे पढ़ने के लिए। ठीक है, drug and magic remedies act अपने आप में बहुत डिटेल में जाओगे तो बहुत बड़ी चीज है। ठीक है, अपने d pharm के सिलेबस के हिसाब से चलोगे तो केवल इतने ही पॉइंट है, इसके अलावा मेंशन नहीं है हमारे सिलेबस में, तो इतने ही हमको पढ़ने हैं। ठीक है, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कॉल करो। और बेहतर पढ़ाई करना चाहते हो या पढ़ना चाहते हो, यानी कि मुझसे डायरेक्ट जुड़ना चाहते हो, तो हमारा ऐप है जहां से आप मुझसे डायरेक्ट जुड़ सकते हो, हजारों बच्चों की तरह जो मुझसे जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो और सबसे जरूरी चीज, चाहे आप मुझसे जुड़ते हैं या आप यूट्यूब से पढ़ते हैं, रिवाइज करें, पढ़ते रहें और रिवीजन जरूर करें। Okay, all the best.